दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक इम्पॉर्टेंट नॉवेल two virgins के लिए, जिसको kamala Markandaya ने लिखा है। और kamala Markandaya के ऊपर मैं एक पहले भी वीडियो बना चुका हूं जिसमें हमने डिस्कस किया था kamala Markandaya की बायोग्राफी को और इनके कुछ इम्पॉर्टेंट वर्क्स के। इनके कुछ इम्पॉर्टेंट वर्क्स में से ही मैंने आज एक वर्क उठाया है जिसका नाम है two virgins. ये इनका इम्पॉर्टेंट वर्क है। two virgins की अगर हम बात करते हैं तो two virgins को पब्लिश करवाया गया 1973, 1973 में। और ये two virgins दो बहनों की कहानी है, स्टोरी ऑफ टू सिस्टर्स। एक इसमें होती है Lalitha और दूसरी दिखाई जाती है Saroja. तो चलो स्टार्ट करते हैं हम कहानी को। आज की कहानी वैसे भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, लेकिन हम इसके कुछ कैरेक्टर के डिस्कस कर लेते हैं, इनके कौन-कौन से कैरेक्टर हैं। अगर हम कैरेक्टर की बात करें तो इसमें अम्मा और अप्पा दिखाए जाते हैं। two virgins में अम्मा और अप्पा से मतलब, अम्मा से मतलब मदर, अप्पा से मतलब फादर, यानी कि मम्मी और पापा। किसके? Saroj और Lalitha के। Saroj और Lalitha दो बहनें दिखाई जाती हैं। और इसमें एक फिल्म डायरेक्टर होता है जिसका नाम होता है मिस्टर गुप्ता। और एक जिस, क्योंकि इनके पिता जो अप्पा होते हैं Lalitha के, Lalitha का एडमिशन एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में कराते हैं, जिस इंग्लिश मीडियम स्कूल को मिस मेंडोसा चलाती हैं। ये मिस मेंडोसा अपने स्कूल, इंग्लिश मीडियम स्कूल को चलाने के साथ साथ में वहाँ पर बच्चों को डांस प्रैक्टिस भी कराती हैं। और इस तरीके से पूरी कहानी जो है एक एक करके बहुत इंटरेस्टिंग होती चली जाती है। पूरी कहानी में हम डिस्कस करेंगे। Lalitha जो है वो बहुत ही एम्बिशियस लड़की है जो कि, आ, हीरोइन बनना चाहती है। और मिस्टर गुप्ता जो होते हैं इसके गांव में एक बार, आ, मूवी बनाने के लिए आते हैं और वह Lalitha इसके पास जाती है और कहती है कि मुझे अपनी मूवी में हीरोइन का रोल दे दो। मिस्टर गुप्ता बहुत ही नालायक होता है, ये क्या करता है, शोषण करता है और Lalitha के साथ में नाजायज संबंध बना, बनाने के बारे में सोचने लगता है। कुछ ऐसे ही अंत तक कहानी चलती रहती है। चलो कहानी को बिना देरी के हम शुरुआत करते हैं। अब कहानी की शुरुआत होती है two virgins से। two virgins से मतलब वही है हमारी Lalitha और Saroja की बात करेंगे, जिसमें कैरेक्टर की अभी अभी हमने बात की, कौन अप्पा और अम्मा यानी कि फादर एंड मदर होते हैं। और इसके बाद जो है अगर हम बात करें कि एक विडोड सिस्टर होती हैं आप अप्पा, इनकी बुआ जी कहलाएंगी, जिनका नाम होता है अलमेलू। ओके, और मिस्टर गुप्ता एक फिल्म डायरेक्टर दिखाया जाता है और ये जो मिस्टर गुप्ता फिल्म डायरेक्टर है इसका असिस्टेंट होता है देवराज। कौन होता है? देवराज। अब कहानी इसी तरीके से और आगे बढ़ जाती है और जब आगे बढ़ जाती है Amma, Appa, Saroja, Lalitha, Miss Mendoza, mister Gupta, Devraj और अलामेलू, ये सभी जो हैं इस पूरी कहानी के पात्र हैं, कैरेक्टर हैं और ये सभी कैरेक्टर मिलाकर मिल करके इस कहानी को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाते हैं और इससे हमारे देश की मानसिकता और हमें अपने रूरल एंड अर्बन एरिया के बीच के डिफरेंस के बारे में भी हमको बेहतरीन तरीके से समझ आता है, पता लगता है। अच्छा, kamala Markandaya हमेशा दो लोगों के बीच की खाइयों के, गहराइयों के और दूरियों के बारे में ही बात करती हैं। अरे जैसे गरीब और अमीर, इनके ज़्यादातर नॉवेल ही इस पर आधारित होते हैं, या शहरी और गांव पर आधारित, शहर के लोग और गांव उनकी मानसिकता पर आधारित। तो इस तरीके के कुछ इनके नॉवेल होते हैं। चलो आज हम शुरुआत करते हैं यहाँ से। इसमें कहानी two virgins, जिसमें शुरुआत में दो बहनों से होती है जो अपने माता-पिता तथा बुआ के साथ रहती हैं। ओके, दो बहनें कौन हैं? एक सरोजा है और दूसरी कौन है हमारी? Lalitha है। तो सरोजा जो है, ये सरोजा और ये Lalitha है, इनसे कहानी की शुरुआत होती है और ये अपने माता-पिता, अब्बू और अम्मा के साथ में घर पर रहती हैं। अब Lalitha जो है, ये Lalitha का स्वभाव, दोनों बहनों का नाम हम पहले भी बता चुके हैं क्या है, Lalitha है और Saroj है। Lalitha स्वभाव से बहुत चंचल है, जो Saroj से अधिक खूबसूरत है और बॉडी, उसका जो बॉडी है, शरीर है, वो भी बहुत अट्रैक्टिव है। लेकिन Saroj जो है वो बहुत ही सीधे स्वभाव की, इसकी जो दूसरी बहन है वो बहुत ही सरल स्वभाव की है, सीधे स्वभाव की है और अपने जीवन से वह कुछ भी आशा नहीं रखती, कुछ भी होप नहीं रखती, क्योंकि उसका रंग जो है वो भी Lalitha से दबा हुआ है। Lalitha यहाँ पर बहुत गोरी दिखाई जाती है, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम Saroj की बात करें तो Saroj जो है वो बहुत सांवली दिखाई जाती है। Lalitha बहुत चंचल स्वभाव की लड़की है, बहुत ज़्यादा जो है एम्बिशियस गर्ल है और इसीलिए उसके अप्पा जो हैं, उसके फादर उसे बहुत अधिक पसंद करते हैं, बहुत लाइक करते हैं। किसको? Lalitha को, जो कि मॉडर्निज्म है और मॉडर्निज्म को बहुत पसंद करती है। और इस तरीके से कहानी आगे मूव होती है यहाँ पर, और Saroj को कम। किसको उसके पिता किसको अधिक पसंद करते हैं? Lalitha को, बट Saroj को कम पसंद करते हैं। लेकिन इस पर Saroj की माँ जो है हमेशा, उनकी जो अम्मा होती हैं हमेशा उनको समझाती रहती हैं अप्पा को, Lalitha के, कि आप ऐसा क्यों करते हो कि दोनों ही हमारी बेटियाँ हैं, फिर भी आप उनमें भेदभाव क्यों करते हो? किसी को अधिक, Lalitha को आप अधिक प्रेम करते हो और Saroj को आप बिल्कुल भी प्रेम करते हो, ऐसा भेदभाव क्यों करते हो? लेकिन उन्हें उसकी, उनकी, उसकी कोई भी बात बिल्कुल या किसी भी बात से उन्हें बिल्कुल भी कोई फर्क नहीं पड़ता। वे हमेशा Saroj को अनदेखा कर देते थे और Lalitha को पढ़ाने के लिए वो CBSC स्कूल के इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेज देते हैं। वहाँ पर खुद जा कर के उसका क्या कराते हैं, एडमिशन कराते हैं। किसका? Lalitha का। कौन जाता है? अप्पा जाते हैं। और कहाँ? एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में उसका दाखिला कराने के लिए। इंग्लिश मीडियम स्कूल में जब उसका दाखिला कराने के लिए जाते हैं, जहाँ पर इस इंग्लिश मीडियम स्कूल की देखभाल कौन करती हैं? मिस मेंडोसा नाम की एक लेडी होती हैं, वो इस स्कूल को चलाती हैं। तो जिससे मिस मेंडोसा चलाती थी और उसमें जाकर के अप्पा Lalitha का क्या करा देते हैं, एडमिशन करा देते हैं। और इस तरीके से कहानी आगे बढ़ती चली जाती है। कहानी बहुत इंटरेस्टिंग होती चली जाती है कि शुरुआत कहानी की हमारी हुई थी Lalitha और Saroj से। ये अपने परिवार में, गांव में बहुत खुशियों से साथ रहते थे, जिसमें उसके पिता जो है हमेशा भेदभाव करते थे, बोले Lalitha को अधिक पसंद करते थे और Saroj को कम। इसकी मम्मी उस, इस पर उसको समझाती भी थी, रहती थी, लेकिन उन पर उसकी किसी भी बात का कोई असर नहीं पड़ता था। और फिर Lalitha का एडमिशन एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में करवा दिया जाता है। जब उसका एडमिशन इंग्लिश मीडियम स्कूल में करवा दिया जाता है तो उसकी माँ बड़ी चिंतित होती हैं, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में जो कल्चर होता है वो एक वेस्टर्न कल्चर होता है और वहाँ पर छोटी-छोटी स्कर्ट पहन करके लड़कियाँ जाती हैं और इस तरीके के वो कल्चर में अपनी बेटी को भेजना नहीं चाहती, इसलिए घबराती हैं। और जब Lalitha के फादर यानी कि पिता Lalitha का एडमिशन कराने जाते हैं तो वह मिस मेंडोसा उन्हें बताती हैं कि यहाँ पर पढ़ाई के साथ-साथ डांस भी सिखाया जाता है। क्या बताती हैं कि पढ़ाई के साथ-साथ यहाँ पर डांस की भी प्रैक्टिस कराई जाती है। ओके, तो जो उसके पिता होते हैं वो और ज़्यादा खुश हो जाते हैं और उसका एडमिशन फिर उसी स्कूल में करा देते हैं। अर्थात इसका मतलब Lalitha का एडमिशन कहाँ हो गया, इंग्लिश मीडियम स्कूल में हो गया। और दूसरी तरफ Saroja को एक सरकारी स्कूल में एडमिशन दिला दिलाते हैं। इससे Saroja को कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो बड़े सिंपल स्वभाव की लड़की होती है और बहुत ही ज़्यादा महत्वाकांक्षी नहीं होती है, क्योंकि अब इस बात से तो कि हमारी बहन को इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन करवाया गया और मेरा जो है सरकारी स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन करवा दिया गया, इस बात या इस सोच को लेकर के उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वह अपनी बहन की खुशी को देखकर ही बहुत ज़्यादा खुश है। कौन? सरोजा, जो कि एक गांव के स्कूल में पढ़ती जाती है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, इसी तरीके से कहानी जो है बहुत ही प्यारी होती चली जाती है। और एक बार क्या होता है कि वह अपने स्कूल के फंक्शन में डांस परफॉर्म कर रही होती है। कौन? Lalitha. कहाँ के? स्कूल के फंक्शन में जब डांस परफॉर्म कर रही होती है तो वह बहुत सुंदर लग रही होती है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि मिस मेंडोसा Lalitha को स्कूल में ही डांस सिखाते थे। और एक बार इसी तरीके से क्या हुआ, स्कूल का एक फंक्शन था, उस फंक्शन में ये डांस परफॉर्म कर रही थी, तो इतनी डांस करते हुए ये इतनी अट्रैक्टिव और सुंदर लग रही थी Lalitha कि जब उनके अब्बा और यानी कि फादर और सरोजा जब देख रही थी उनके डांस को तो वो बहुत ज़्यादा खुश थी। उसकी सुंदरता को देख करके लोग कह रहे थे कि उसे तो मॉडल बनना चाहिए, उसे तो हीरोइन एक्ट्रेस होना चाहिए। एक बार ओके बंद, और उसने स्कूल के फंक्शन में डांस परफॉर्म तो किया ही किया, वो इतनी ज़्यादा सुंदर भी लग रही थी और इससे जो वहाँ के परिवारीजन थे, उनके जो भी लोग इसके डांस को Lalitha के देख रहे थे, वो बहुत ज़्यादा क्या हो गए, खुश हो गए और सब कहने लगे कि इसे तो क्या होना चाहिए, एक्ट्रेस होना चाहिए और इस पर मॉडल होना चाहिए, हीरोइन होना चाहिए। और फिर क्या हुआ कि इसके बाद सब लोग आगे बढ़ जाते हैं और आगे बढ़ जाने पर सभी के मुंह से अपनी तारीफ सुन करके जो है वो बहुत ज़्यादा खुश हुई, बहुत प्रसन्न हुई और उसने यही सोच लिया कि अब उसे हीरोइन बनना है, अब उसे एक्ट्रेस बनना है। किसने? Lalitha ने ये बात सोच ली, जिसके लिए उसने एक्ट्रेस और हीरोइन जैसा पहनावा पहनने लगी, यानी कि टोटल वो अपने आप को बहुत ज़्यादा डेकोरेट रखने लगी, सजाने संवारने में बहुत ज़्यादा ध्यान देने लगी। ओके, और उसी तरीके का पहनावा भी वो पहनने लगी। उन्हीं दिनों की बात है कि उनके गांव में एक डायरेक्टर आए थे फिल्म बनाने के लिए, जो एग्रीकल्चर के ऊपर, खेत खलिहान के ऊपर फिल्म बनाना चाहते थे, जिनका नाम था मिस्टर गुप्ता। वो उस गांव में मूवी बनाने के लिए, फिल्म बनाने के लिए आए थे, ओके, आए हुए थे। और यह खबर किसी भी तरीके से Lalitha को सुनने को मिल गई। अब जैसे ही Lalitha को यह बात ये खबर सुनने को मिलती है कि उसके गांव में कोई एक प्रोड्यूसर आया है, कोई एक डायरेक्टर आया है जो फिल्म बना रहा है। तो इसके खुशियों का ठिकाना नहीं रहा। किसके खुशियों का ठिकाना नहीं रहा? Lalitha के खुशियों का। और ये जो मिस्टर गुप्ता थे वो किसके ऊपर अपनी मूवी को बनाना चाहते थे? खेत खलिहान यानी कि यहाँ के एग्रीकल्चर के ऊपर मूवी बना रहे थे। तो इसने सोचा कि इससे बहुत ज़्यादा खुशी हुई और उसे ऐसा लगा कि जैसे कि अब उसके सपने सभी सच होने वाले हैं, सच हो रहे हैं। और तभी क्या होता है, Lalitha जो है वो मिस्टर गुप्ता से मिलने के लिए पहुंच जाती है। Lalitha उससे मिलती है और जैसे मिस्टर गुप्ता Lalitha की सुंदरता को, उसके अट्रैक्टिव शरीर को देखते हैं तो बस Lalitha के सुंदर शरीर को देख करके उसके मन में जो है वो गंदी भावनाएं आना शुरू हो जाती हैं और उसके साथ वो शारीरिक संबंध बनाने के बारे में सोचने लगता है और Lalitha से कहता है कि वह उसे हीरोइन तो बना देगा, अपनी फिल्म में उसे हीरोइन, हीरोइन का, एक्ट्रेस का रोल तो दे देगा। ओके, अब Lalitha और उसके अब्बा जो हैं और गांव के जितने भी लोग थे वो सभी लोग इससे बहुत ज़्यादा क्या थे, खुश थे। किससे? इस चीज़, इस बात को सुन करके कि ये जो मिस्टर गुप्ता हैं अब Lalitha को अपनी मूवी में एक एक्ट्रेस का रोल दे देंगे। तो वो मिस्टर गुप्ता जो है वहाँ से चला गया और जाने के बाद में वो उसे अपने घर का एड्रेस दिए जाता है, किसको? Lalitha को। और Lalitha से कहता है कि वह वहाँ जा कर के उसको कॉल करेगा। लेकिन काफ़ी समय बीत गया जब वहाँ से किसी तरीके का कोई कॉल नहीं आया। ओके, समय बीतता गया लेकिन फिल्म डायरेक्टर यानी कि मिस्टर गुप्ता का कोई लेटर नहीं आया, कोई कॉल नहीं आया। तो Lalitha को जो वो पता दे करके गया था, जो वो एड्रेस दे करके गया था, Lalitha ने खुद ही डिसाइड किया कि वो ज-, खुद जा करके उसके घर पर मिलेगी। और Lalitha जो है वो फिल्म डायरेक्टर के पास में मिस्टर गुप्ता के घर पर जा करके चली जाती है। और ये देखो मैं पिक्चर में दिखा रहा हूँ आपको the house of mister Gupta, mister Gupta के घर को थोड़ा सा पिक्चर के थ्रू मैं इसलिए बना रहा हूँ वीडियो जिससे कि कहते हैं कि हमारी जो मेमोरी होती है वो पिक्चर के थ्रू अगर किसी चीज़ को हम देखते हैं तो वो अधिक समय तक याद बनी रहती है। तो एक क्या करा, उसके घर पर जाकर के उससे मिलती है, घर चली जाती है। और इस कहानी का डायरेक्टर मिस्टर गुप्ता बहुत ही गंदा इंसान है। मैं पहले ही बत-, बता चुका हूँ कि उसके मन में हमेशा हवस दिखती रहती है और वह जाने कितनी सारी लड़कियों को ये ऑफर देता है कि वह उसे अपनी फिल्म में जो है एक्ट्रेस हीरोइन का रोल देगा और इस तरीके से उनको अपनी हवस का शिकार बनाता है, उनके साथ गलत काम, शारीरिक संबंध स्थापित करता है। ऐसा ही मिस्टर गुप्ता है, ओके, सुंदर लड़कियों को फिल्म में काम देने के बहाने उनका शारीरिक शोषण करता रहता है। और जब कहानी आगे बढ़ जाती है, ओके, आ, जब Lalitha उसके घर पहुंच ही जाती है, उससे मिलती है, तो वह Lalitha से चिकनी चुपड़ी बातें करके उसके साथ सेक्स भी कर लेता है, अर्थात उसकी वर्जिनिटी को तोड़ देता है, उसकी वर्जिनिटी को जो है वो अनप्योर कर देता है, अपवित्र कर देता है उसके लिए, क्योंकि हम पहले भी बता चुके हैं कि इसका कुछ इसी तरीके का जो है उसके अंदर की भावनाएँ, मन की भावनाएँ कुछ इसी तरीके की होती हैं। Lalitha अब सोचती है कि अब तो चलो उसने ये सब कर लिया कि अब तो वह उसे अपनी फिल्म में हीरोइन तो बना ही लेगा, पर Lalitha को ये नहीं पता होता कि फिल्म डायरेक्टर लड़कियों को यूज करने के बाद उन्हें फेंक देता है, यानी कि यूज एंड थ्रो वाली पॉलिसी ये अपनाता है मिस्टर गुप्ता। और जब Lalitha प्रेग्नेंट हो जाती है इस कहानी में, ओके, तो वह जो मिस्टर गुप्ता होता है वो उसके साथ पहला, पहले जैसा व्यवहार नहीं करता और इससे दुखी होकर के Lalitha अपने गांव दोबारा वापस लौट आती है और अपने अब्बा को अपने साथ घटी सारी बात बताती है, सारी घटना के बारे में Lalitha बताती है। और जब वह अपनी सारी बातें अपने अब्बू को बताती है तो अब वह Lalitha को लेकर, उसके अब्बू Lalitha को लेकर उस डायरेक्टर के घर जाता है और उससे अबॉर्शन कराने के खर्चा माँगता है। कहता है ओके, जो प्रेग्नेंट हो गई थी उसका अबॉर्शन कराने के लिए वो उससे खर्चा माँगता है और डायरेक्टर उसे उसका Lalitha का अबॉर्शन कराने के लिए जितना भी पैसा खर्च होता है उसको दे देता है। और इस तरीके से ये क्या होती है कि उसके बाद वह अपने गांव दोबारा Lalitha वापस आ जाती है। लेकिन Lalitha का गांव में बिल्कुल भी मन नहीं लगता। एक बार वो गांव की, शहर की पूरी चमक दमक को देख करके आ जाती है, ओके, अपनी वर्जिनिटी को भी लॉस कर चुकी होती है, तो अब उसका मन बिल्कुल भी गांव में नहीं लगता, क्योंकि कहीं ना कहीं शहर की चमक और उसकी शारीरिक इच्छाओं ने उसे डिस्टर्ब कर रखा है, परेशान कर रखा है। तो वह फिर से अपने घर से भाग जाती है और एक भागने से पहले, अपने घर से भागने से पहले वह एक पत्र लिखती है अपने पिताजी के लिए और अपने पिता को पत्र लिख करके वहीं छोड़कर चली जाती है। और वह यहाँ न-, उस पत्र में लिखती क्या है, वो लिखती है कि अब वह यहाँ नहीं रह पा रही है और अब कभी वह वापस नहीं आएगी। इधर जब Saroja को इस बात का पता चलता है तो सरोजा अपनी बहन को ढूँढने के लिए जाती है, ओके, गई हुई होती है। तो वह मिस्टर गुप्ता यानी कि जो डायरेक्टर होता है उसके के उसके घर पर भी जाती है। तो डायरेक्टर का वहाँ पर असिस्टेंट मिलता है देवराज, जिसका नाम होता है, क्या नाम होता है डायरेक्टर के असिस्टेंट का? देवराज। तो जो देवराज मिलता है वो सरोजा से, सरोजा को कहता है कि तुम भी बहुत सुंदर हो। देखो Lalitha थी, Lalitha को डायरेक्टर ने हैरेस किया, अब सरोजा को उसका असिस्टेंट हैरेस करने के बारे में सोच रहा है। तो देखो कैसे कह रहा है कि असिस्टेंट सरोजा से कहता है कि तुम भी बहुत सुंदर हो, तो मैं भी अपने जिस्म यानी कि तुम भी जो है अपने जिस्म को सुख प्रदान करना चाहिए तुम्हें भी, और तुम्हें कुछ नहीं होगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इससे कुछ नहीं होता। तो एक बार सरोजा को सेक्स डिजायर जो है वो उसके अंदर जागृत भी हो जाती हैं, लेकिन उसी क्षण जो है वो अपने आप पर कंट्रोल कर लेती है और देवराज के लिए पर वह अगले ही पल अपने आप पर कंट्रोल कर लेती है और देवराज यानी कि असिस्टेंट ऑफ डायरेक्टर, डायरेक्टर का जो है असिस्टेंट होता है, को उसे बहुत डांटती है, फटकारती है और इसके बाद वह वहाँ से अपने गांव दोबारा वापस आ जाती है। ये कहानी हमारी कुछ यहीं पर ख़त्म हो जाती है। ये कमला, अब मैं थोड़ा सा डिस्कस कर देता हूँ अंत में। kamala Markandaya ने इस कहानी को लिखा, तो two virgins जो है kamala Markandaya ने लिखा, लेकिन थोड़ा सा kamala Markandaya के बारे में भी बता देता हूँ। kamala Markandaya का जन्म 1 जनवरी 1924 को हुआ था और इनकी मृत्यु 16 मई 2004 को हो गई। अर्थात इसके बाद में ये पेशे से एक पत्रकार थीं और ये वीडियो आपके K B S, N B S, P G T, N T A, NET सभी में इम्पोर्टेंट है। kamala Markandaya की नेशनैलिटी क्या थी? वो इंडियन भी थी और ब्रिटिश थी। पहले इंडियन थी, लेकिन 1948 में जब ये शादी कर लेती हैं एक अंग्रेज से, तो इन्हें इनकी नेशनैलिटी जो है वो ब्रिटिश हो जाती है। इस तरीके से इनकी दो नेशनैलिटी होती हैं, एक आपकी इंडियन और दूसरा ब्रिटिश। ये किस तरीके का नॉवेल है? एक फिक्शन है, जेनेर इसका फिक्शन है और इनके कुछ जो है बहुत ही बड़े मेजर वर्क्स हैं जिसमें नेक्टर इन अ सीव उन्नीस सौ चौवन और ये kamala Markandaya का पहला वर्क है। तो और इसके बाद उनका अ हैंडफुल ऑफ राइस, इसके बाद नो वेयर मैन और two virgins. Two virgins के ऊपर मैं वीडियो बनाई चुका हूँ और अगली वीडियो अगर मैं आ, बनाता हूँ तो नेक्टर इन अ सीव और बनाऊँगा। इसके बाद बाकी जो है आप अपने आप डिस्कस कर लीजिएगा इनके इंपॉर्टेंट वर्ड्स को। तो अब तो शायद क्लियर हो गया होगा आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से। तो चलो शुरुआत देखो, यहाँ पर थोड़ा सा मैं ये भी बता दूं कि kamala Markandaya जो है known for, known for writing about culture clash between Indian urban and rural societies. बस इतना ध्यान रखिएगा, culture clash between Indian urban and rural societies. Clear है? तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं किसी भी तरीके से आपको अच्छी लगी हो तो भी, और अगर नहीं अच्छी लगी है तो क्यों अच्छी नहीं लगी है, हम इसमें क्या सुधार कर सकते हैं। जय हिंद, जय दोस्तों।